हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है क्रैश कोर्स शुरू कर दिया गया है और ये क्रैश कोर्स उन बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जिनकी तैयारी किसी कारणवश नहीं हो पाई है। तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण है क्योंकि क्रैश कोर्स के माध्यम से बिल्कुल शुरू से सभी विषयों का सब्जेक्टिव क्वेश्चन और Objective Question आपको बताया जा रहा है ताकि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी हो पाए और आप 2021 बोर्ड एग्जाम में काफ़ी अच्छे नंबर ला पाएँ। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं संस्कृत। संस्कृत के 30 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होगा। तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि फूलों का अधिक उत्पादन कहाँ होता था। काफी ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है राजगृह में, बी ऑप्शन है पाटलिपुत्र में, सी ऑप्शन है गया में, डी ऑप्शन है वैशाली में। तो आपको यहाँ पे बताना है कि फूलों का अधिक उत्पादन कहाँ पे होता था। तो ये पाटलिपुत्र में होता था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए दो नंबर प्रश्न की आग कहाँ लगाई गई थी। यहाँ पे आपको बताना है कि जो आग लगाई गई थी वो कहाँ पे लगाई गई थी। ए ऑप्शन है आलसशाला में, बी ऑप्शन है अश्वशाला में, सी ऑप्शन है गजशाला में, डी ऑप्शन है राजा के घर में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आग कहाँ पे लगाई गई थी। तो आग आलसशाला में लगाई गई थी, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीन नंबर प्रश्न है कि गंगा देवी का समय क्या था। ए ऑप्शन है चौदहवीं सदी, बी ऑप्शन है आठवीं सदी, सी ऑप्शन है नौवीं सदी, डी ऑप्शन है बारहवीं सदी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गंगा देवी का समय क्या था। तो गंगा देवी का समय चौदहवीं सदी था, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न को आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को आप लोग प्लीज शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए चार नंबर प्रश्न है कि गुजरात प्रदेश स्थित टंकारा ग्राम किसका जन्म स्थल है। ए ऑप्शन है विवेकानंद का, बी ऑप्शन है बिरजानंद का, सी ऑप्शन है दयानंद का, डी ऑप्शन है यहाँ पे गांधी जी का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गुजरात प्रदेश स्थित टंकारा ग्राम किसका जन्म स्थल है। तो स्वामी दयानंद का जन्म स्थल है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए पांच नंबर प्रश्न की घर में लगी आग देखकर कौन लोग पलायन हो गए। ए ऑप्शन है आलसी लोग, बी ऑप्शन है समझदार लोग, सी ऑप्शन है फुर्तीले लोग, डी ऑप्शन है धूर्त लोग। तो यहाँ पे आपको बताना है कि घर में लगी आग को देखकर कौन लोग पलायन हो गए। तो जो धूर्त लोग थे यानी जो नकली आलसी थे वो क्या हो गए, पलायन हो गए आग को देखकर, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आप देखिए छह नंबर प्रश्न है कि मानवता के विनाश का भय किससे है? ए ऑप्शन है शास्त्र से, बी ऑप्शन है अस्त्र से, सी ऑप्शन है दोनों से, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मानवता का विनाश का भय किससे है, तो ये अस्त्र से है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अस्त्र का मतलब क्या होता है, हथियार, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए सात नंबर प्रश्न है कि समाज सुधारक कौन थे? ए ऑप्शन है स्वामी दयानंद, बी ऑप्शन है राधा मोहन, सी ऑप्शन है राम स्वरूप शुक्ला, डी ऑप्शन है यहाँ पे गणेश ओझा। तो आपको यहाँ पे बताना है कि समाज सुधारक कौन थे, तो समाज सुधारक यहाँ पे स्वामी दयानंद थे, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए आठ नंबर प्रश्न है कि मंदाकिनी नदी कहाँ स्थित है। आपको यहाँ पे बताना है कि जो मंदाकिनी नदी है वो कहाँ पे स्थित है। ए ऑप्शन है अयोध्या में, बी ऑप्शन है चित्रकूट में, सी ऑप्शन है काशी में, डी ऑप्शन है मथुरा में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मंदाकिनी नदी कहाँ स्थित है, तो मंदाकिनी नदी चित्रकूट स्थित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जो मंदाकिनी नदी है वो कहाँ पे स्थित है, तो चित्रकूट के पास स्थित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए नौ नंबर प्रश्न है कि कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है। ए ऑप्शन है धर्म से, बी ऑप्शन है अर्थ से, सी ऑप्शन है विद्या से, डी ऑप्शन है क्रोध से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन ऐसा धर्म है जिससे संतुष्टि मिलती है। तो विद्या से हमें क्या मिलती है, संतुष्टि मिलती है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए दस नंबर प्रश्न है कि हमारी भारतीय धारा कैसी है। ए ऑप्शन है हरी भरी, बी ऑप्शन है ऊंची, सी ऑप्शन है नीची, डी ऑप्शन है विशाल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हमारी भारतीय धारा कैसी है, तो हमारी भारतीय धारा विशाल है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है कि याज्ञवल्क्य ने अपनी पत्नी को क्या शिक्षा दी। ए ऑप्शन है नीति का, बी ऑप्शन है धर्म का, सी ऑप्शन है अर्थ का, डी ऑप्शन है आत्म तत्व का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य ने अपनी पत्नी को क्या शिक्षा दिए थे, तो ये आत्म तत्व का शिक्षा दिए थे, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बारह नंबर प्रश्न है कि पाटलिपुत्र में किस महान पुरुष की जन्म स्थल है। ए ऑप्शन है गुरु नानक, बी ऑप्शन है महावीर, सी ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, डी ऑप्शन है भगवान बुद्ध। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पाटलिपुत्र में किस महान पुरुष की जन्म स्थल है, तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल है, जो सिखों के दसवें गुरु हैं, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को आप लोग प्लीज शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न आप देखिए तेरह नंबर प्रश्न है कि हितोपदेश का अर्थ है। ए ऑप्शन है हित का देश, हितोप का देश, बी ऑप्शन है भारी उपदेश, सी ऑप्शन है एक उपदेश, डी ऑप्शन है यहाँ पे हित का उपदेश। तो यहाँ पे बताना है कि हितोपदेश का अर्थ क्या है। तो हितोपदेश का अर्थ क्या होता है? हित का उपदेश होता है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौदह नंबर प्रश्न है कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? ए ऑप्शन है स्वामी दयानंद की, बी ऑप्शन है राधा मोहन ओझा की, सी ऑप्शन है राम स्वरूप शुक्ल की, डी ऑप्शन है यहाँ पे गणेश ओझा की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है, तो ये स्वामी दयानंद की रचना है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है समारोह का आयोजन, बी ऑप्शन है लोगों को सम्मिलित करना, बी यहाँ पे सी ऑप्शन है दोष दूर होते हैं तथा गुणों का निर्माण होता है, सी ऑप्शन है दान धर्म होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है दोष, यहाँ पे दोष का दूर होना और यहाँ पे गुणों का निर्माण होना, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह नंबर प्रश्न की आलस कथा पाठ कहाँ से संकलित किया गया है? जो आलस कथा पाठ है वो कहाँ से संकलित किया गया है आपको बताना है। ए ऑप्शन है अग्नि पुराण से, बी ऑप्शन है पुरुष परीक्षा से, सी ऑप्शन है रामायण से, डी ऑप्शन है महाभारत से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आलस कथा पाठ कहाँ से संकलित है, तो ये पुरुष परीक्षा से संकलित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि कैमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था? ए ऑप्शन है वैशाली में, बी ऑप्शन है गया में, सी ऑप्शन है पाटलिपुत्र में, डी ऑप्शन है मुजफ्फरपुर में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कैमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था, तो ये पाटलिपुत्र में मनाया जाता था, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए अठारह नंबर प्रश्न है कि भीखन टोला क्या है? ए ऑप्शन है घर, बी ऑप्शन है नगर, सी ऑप्शन है महानगर, डी ऑप्शन है गांव। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भीखन टोला क्या है, तो भीखन टोला एक गांव है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है कि भीखन टोला गांव में शिक्षक किसको देखा? ए ऑप्शन है यहाँ पे धनी बालक को, बी ऑप्शन है दलित बालक को, सी ऑप्शन है शूद्र बालक को, डी ऑप्शन है यहाँ पे ब्राह्मण बालक को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भीखन टोला गांव में शिक्षक किसको देखा, तो एक यहाँ पे दलित बालक को देखा, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आप देखिए 20 नंबर प्रश्न है कि स्वामी दयानंद मूर्ति पूजा के थे। ए ऑप्शन है समर्थक, बी ऑप्शन है विरोधी, सी ऑप्शन है पक्षधर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि स्वामी दयानंद मूर्ति पूजा के क्या थे, तो मूर्ति पूजा के विरोधी थे, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 21 नंबर प्रश्न है कि सभी लोग क्या छोड़ गए। ए ऑप्शन है परार्थ परार्थ, बी ऑप्शन है यहाँ पे स्वार्थ, सी ऑप्शन है सुख, डी ऑप्शन है यहाँ पे कल्याण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सभी लोग क्या छोड़ गए, तो सभी लोग यहाँ पे स्वार्थ छोड़ गए, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 22 नंबर प्रश्न है कि किसने कहा कि भविष्य में पाटलिग्राम महानगर होगा। ए ऑप्शन है बुद्ध ने, बी ऑप्शन है सुखदेव ने, सी ऑप्शन है शंकराचार्य ने, डी ऑप्शन है रामदेव ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसने कहा कि भविष्य में पाटलिग्राम महानगर होगा, तो ये भगवान बुद्ध ने कहा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तेईस नंबर प्रश्न है कि करमवीर कथा किसकी कथा है। ए ऑप्शन है संपन्न की, बी ऑप्शन है दलित की, सी ऑप्शन है निर्धन की, डी ऑप्शन यहाँ पे विकलांग की। तो करमवीर कथा किसकी कथा है, तो एक दलित की कथा है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आप देखिए 24 नंबर प्रश्न है कि राम प्रवेश ने स्नातक परीक्षा में कौन सा स्थान प्राप्त किए। ए ऑप्शन है उच्च स्थान, बी ऑप्शन है निम्न स्थान, सी ऑप्शन है प्रथम स्थान, डी ऑप्शन है द्वितीय स्थान। तो यहाँ पे आपको बताना है कि राम प्रवेश ने स्नातक परीक्षा में कौन सा स्थान प्राप्त किए, तो ये प्रथम स्थान प्राप्त किए, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 25 नंबर प्रश्न है कि मंदाकिनी वर्णम पाठ किस ग्रंथ से संकलित है। ए ऑप्शन है रामायण, बी ऑप्शन है महाभारत, सी ऑप्शन है रघुवंशम, डी ऑप्शन है विष्णु पुराण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मंदाकिनी वर्णम पाठ किस ग्रंथ से संकलित है, तो ये यहाँ पे रामायण से संकलित है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए 26 नंबर प्रश्न है कि पृथ्वी को दान देने के लिए कौन चाहता है। ए ऑप्शन है शल्य, बी ऑप्शन है भास, सी ऑप्शन है इंद्र, डी ऑप्शन है कर्ण। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पृथ्वी को दान देने के लिए कौन चाहता है, तो वो कर्ण चाहते थे, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 27 नंबर प्रश्न है कि प्रतिदिन आलसियों को भोजन कौन देता था। ए ऑप्शन है मिथिला के राजा, बी ऑप्शन है मिथिला के राजकुमार, सी ऑप्शन है मिथिला के मंत्री वीरेश्वर, डी ऑप्शन है मिथिला की रानी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्रतिदिन आलसियों को भोजन कौन देता था, तो मिथिला के मंत्री वीरेश्वर जी देते थे, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 28 नंबर प्रश्न है कि कीचड़ में कौन फंस गया। ए ऑप्शन है बाघ, बी ऑप्शन है पथिक, सी ऑप्शन है गाय, डी ऑप्शन है शेर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कीचड़ में कौन फंस गया, तो कीचड़ में पथिक जो था वो फंस गया, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 29 नंबर प्रश्न है कि जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य क्या होना चाहिए। ए ऑप्शन है शांति, बी ऑप्शन है विश्व कल्याण, सी ऑप्शन है सद्भावना, डी ऑप्शन है ये सभी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य क्या होना चाहिए। तो जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य शांति भी होना चाहिए, विश्व कल्याण भी होना चाहिए, सद्भावना भी होना चाहिए, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आप देखिए 30 नंबर प्रश्न है कि बाल विवाह के विरुद्ध किसने महान प्रयास किया। ए ऑप्शन है मूल शंकर ने, बी ऑप्शन है देवशंकर ने, सी ऑप्शन है शिव शंकर ने, डी ऑप्शन यहाँ पे हेमचंद्र ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बाल विवाह के विरुद्ध किसने महान प्रयास किया, तो मूल शंकर ने किया, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और मूल यहाँ पे मूल शंकर किनका दूसरा नाम था, तो स्वामी दयानंद का बचपन का नाम क्या था, मूल शंकर था। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ये रहा आपका होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कहाँ पे देना है, कमेंट बॉक्स में देना है कि गांधी सेतु किस राज्य में स्थित है। ए ऑप्शन है आरा, बी ऑप्शन है सासाराम, सी ऑप्शन है पहाड़पुर, डी ऑप्शन है पाटलिपुत्र। तो जो भी ऑप्शन इसमें से सही हो वो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लोग जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.